हेलो दोस्तों, मेरा नाम अक्षय और आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे वेबसाइट एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसका अगर आप यूज़ करोगे तो आपकी लाइफ ही बेटर हो जाएगी। उसके अंदर मैंने बहुत सारी चीज़ें बताई है, लाइक वीडियो का बैकग्राउंड कैसे चेंज करते हैं, वीडियो एडिट कैसे करते हैं, उसके बाद स्कैन जो होते हैं ना फोटो वगैरह स्कैन कैसे करते हैं, मतलब कि बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन बताए हैं कि जो कि आपको मतलब डेली लाइफ में यूजफुल रहेंगे, ठीक है। और ये हमारे एक नई सीरीज़ है, हर एक वीक में मैं आपको ऐसे बताऊंगा दस वेबसाइट या दस एप्लीकेशन कि जिसके थ्रू मतलब कि आपकी लाइफ बेटर होगी। सिर्फ बताऊंगा नहीं बल्कि उसको यूज़ कैसे करते हैं ये भी बताऊंगा। तो एक नई सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं, पूरा वीडियो एंड तक देखिए। कुछ प्रॉब्लम होगी, कुछ डिफिकल्टी होगी तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप बताइए। और हाँ, चैनल को लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब करिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले इस तरह के और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी वीडियो का लाइक ज़रूर करिए। तो फर्स्ट नंबर पे ये वेबसाइट है unscreen.com। इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, आप अपना वीडियो डाल के वीडियो का बैकग्राउंड जो है ना वो आप रिमूव कर सकते हो। मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। अपलोड क्लिप में जाते हैं और कोई अच्छा क्लिप मुझे अगर दिखता है, ये वाला ले लेते हैं। अब देखिए, अब जो वीडियो है उसका बैकग्राउंड ये रिमूव कर लेगा, ठीक है। ये पूरा फ्री है, आप इसका यूज़ कर सकते हो। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये रिमूव हो गया। आप चाहे तो इसका बैकग्राउंड कुछ भी रख सकते हो, ये है, उसके बाद जो चाहे वो आप फिर यहाँ से वो बैकग्राउंड क्या कर सकते हैं, आप चेंज कर सकते हो। तो ये एक बेस्ट वेबसाइट है अगर आपका जो वीडियो है उसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो तो। हाँ, अगर आप इसमें थोड़ा ज़्यादा लेंथ का वीडियो अगर वीडियो का अगर बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हो फिर तो आपको यहाँ पे पैसे पे करने पड़ेंगे, ठीक है। एक बार देख लीजिए, अच्छा लगे तो फिर आप इसका पेड वाला भी ले सकते हो। फिर हम नेक्स्ट वेबसाइट की बात करते हैं। नेक्स्ट है answerthepublic.com। यहाँ पे आप टॉपिक सर्च कर सकते हो। अगर आपको पता नहीं है कौन से रिलेटेड मुझे वीडियो बनाना है, अगर मान के चलिए कि मुझे डिजिटल मार्केटिंग वीडियो बनाना है, बट मैं मुझे पता नहीं कि लोग सोचते क्या है डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, लोग सर्च क्या करते हैं डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, लोगों को प्रॉब्लम क्या है, तो ये सभी चीज़ें मैं यहाँ से देख सकता हूँ, ठीक है। तो ये आपके सामने वेबसाइट है। यहाँ पर मैं लोकेशन चेंज करके अपना इंडिया कर लेता हूँ। तो ये अपना इंडिया कर लिया और यहाँ पे मैं लिखता हूँ डिजिटल मेक मनी है, ठीक है, मेक मनी के बारे में लिखता हूँ और इसको कर देते हैं सर्च। तो यहाँ पे मुझे पूरा आइडिया आ जाएगा कि लोग सोचते वगैरह क्या है, सभी चीज़ें, फिर उस, उस हिसाब से मैं वीडियो बना सकता हूँ। तो I think यहाँ पे थोड़ा चालू है, देखो इतना ही सारे चीज़ें ले लिए। थोड़ा मैं इसको जूम करता हूँ तो देखो कितने सारे लोग यहाँ पे क्वेश्चन पूछते हैं। देखो, who make money in stock market, who make money in uh, South Africa, who uh, what make money online, who make money on मतलब कि यूट्यूब, मतलब इतने सारे टॉपिक मुझे मिल गए। अब मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से अच्छा खासा टॉपिक देख के, जैसे कि यूट्यूब है तो who make money on YouTube, तो मैं एक अच्छा वीडियो बना सकता हूँ कि भैया यूट्यूब के ज़रिए या फिर ऑनलाइन या फिर स्टॉक मार्केट में आप पैसे कैसे अर्न कर सकते हो। तो ये हो गया आंसर द पब्लिक. यहाँ पे आपको टॉपिक मिल जाता है। अगर आप मोटिवेशनल रिलेटेड वीडियो बनाते हो तो यहाँ पे मोटिवेशन लिख दो और उसके रिलेटेड सभी आइडिया आपको मिल जाएंगे, है कि नहीं ईजी, ठीक है।
तो और एक नई वेबसाइट है, ये है Google Translator. ये आपको पता होगा, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, ट्रांसलेट कर सकते हो। बहुत बार हमको इंग्लिश में कुछ लिखने का काम पड़ता है और बहुत लोगों की इंग्लिश वीक होती है, तो इसका आप यूज़ कर सकते हो। ओके, जैसे कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ हेलो कैसे हो, ओके हो आप लोग। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे इंग्लिश में लिख के आ गया hello how are you guys, आ गया ना लिख के। तो ये आप कर सकते हो। बहुत बार क्या होता है ना, किसी को मेल करना है या फिर और कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो हमको इंग्लिश में लिखना पड़ता है, तो उसके लिए ये बेस्ट है। किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ लिखवाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट इसका यूज़ करिए Google Translator का। हर एक लैंग्वेज में आप कर सकते हो। इस इंग्लिश के साथ साथ बहुत सारे अफ्रीकन है, अरबिक में, जहाँ चाहे वहाँ आप ट्रांसलेट करके वो कर सकते हो। गुजराती भी है, मराठी भी है, कसं काय सर्व चांगलं चालू है कि मराठी भी लैंग्वेज है, सभी लैंग्वेज है, इसमें आप ट्रांसलेट करके आप अपना काम कर सकते हो। या इन केस अगर कोई आपको कुछ टेक्स्ट आता है और टेक्स्ट किसी अदर लैंग्वेज में होता है तो यहाँ पे आप वो सर्च करके उसका मीनिंग पता कर सकते हो। ठीक है, ये होगी एक और वेबसाइट। सो, अब हम एक नए एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं जिसका नाम है Mojo. ये बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। अगर आप प्ले स्टोर पे जाके Mojo लिखोगे तो आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसमें आप अपने इंस्टाग्राम स्टोरी के लिए टेम्पलेट अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हो, एनिमेटेड टेम्पलेट और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। जैसे कि एक मैं आपको डेमो के लिए दिखाता हूँ, ये ऐसा है। यहाँ पे मैं क्लिक करने के बाद कोई एक फ़ोटो मैं ले लेता हूँ अपना ये वाला, या फिर इसके अंदर और एक फ़ोटो ले लेता हूँ। तो जैसे कि मान के चलिए कोई अच्छा फ़ोटो, सो ये ले लेते हैं। तो देखो ये ऐसा एनिमेट करेगा और फिर इसको आपको स्वाइप अप की बटन वगैरह जो चाहिए वो आप ऐड कर सकते हो। ये बहुत सही है, आप इसका यूज़ करना। मैं आपको एक ही दिखा रहा हूँ, इसके अंदर लाखों डिज़ाइन है जिसका यूज़ करके आप बहुत अच्छे अच्छे इफेक्ट दे सकते हो। फिर इसको आप अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में ऐड कर सकते हो। और आपको और भी थोड़ा एडवांस लेवल का चाहिए तो इसका ही एक पेड वर्जन आता है, वो पेड वाला भी ले सकते हो। ठीक है, ये हो गया एक और एप्लीकेशन। उसके बाद ये वाला सबसे काम का एप्लीकेशन है Google Tasks करके है। ओके, इसके अंदर आप अपने आज के पूरे दिन के वर्क लिख के रख सकते हो ताकि आपको याद रहे। जैसे मान के चलिए आज मुझे क्या-क्या करना है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, आ, इसके ऊपर लिखूंगा, जैसे कि आ, मान के चलिए ये यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, इसके अंदर क्लिक करूंगा, जैसे कि अभी मुझे बनाना है वीडियो तो मैं लिखूंगा वीडियो क्रिएशन। ठीक है, यहाँ पे लिख लिया वीडियो क्रिएशन। यहाँ डेमो में जाने के बाद वीडियो क्रिएशन का ऑप्शन है और लिखूंगा, आ, उसके बाद इंस्टाग्राम रील्स। ठीक है, उसके बाद मुझे क्या क्या काम है, अगर और एक कंसल्टेंसी कॉल है तो वो भी मैं लिखूंगा, या फिर बुक रीडिंग लिखूंगा, बुक रीडिंग। ठीक है, तो जैसे ही आप डेमो के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको तीन काम मिलेंगे कि आपको बुक रीड करना है, इंस्टाग्राम के लिए रील्स के लिए वीडियो बनाना है, वीडियो क्रिएशन करना है। ये आपके याद रहेंगे। अगर मैंने एक वीडियो क्रिएट कर लिया तो इसको आप क्लिक करो तो ये आपका टास्क कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, ये करने से ऐसे होगा कि आपको पूरा दिन कौन-कौन से काम करना है ये आपको याद रहेंगे।
रात को सोने से पहले आप क्या करो, ये सब कुछ लिस्ट करके रख दो कि नाइन बजे मुझे वीडियो बनाना है, टेन बजे मेरे मुझे बुक रीड करना है, इलेवन बजे मेरी मीटिंग है, ट्वेल्व बजे मुझे जूम के ऊपर और कुछ काम करना है। सभी चीज़ें लिस्ट करके रखो, क्योंकि जो चीज़ें आप यहाँ पे लिस्ट करके रखोगे ना तो वो करने में आपको आसानी होगी। बहुत बार हम चीज़ें भूल जाते हैं। अभी यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना मैं भूल जाता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिख लूँगा, एक लिख लूँगा यूट्यूब वीडियो, यूट्यूब वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पे एक मेरा टास्क बन जाएगा। तो ये बहुत अच्छा है, इसका Google Tasks करके आप प्ले स्टोर पे लिखना, आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा। और एक बेस्ट एप्लीकेशन है जिसका नाम है Google Scanner करके। उसके अंदर अगर आप किसी भी चीज़ को स्कैन करते हो तो उस चीज़ के बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है। ओके, Google Scanner लिखो प्ले स्टोर पे, आपको पूरा एप्लीकेशन मिल जाएगा। लेकिन मैं ये डाउनलोड नहीं करने वाला क्योंकि मेरे मोबाइल में पहले से वो इंस्टॉल है, ठीक है। तो मैं आपको पूरा डेमो दिखाता हूँ करके कैसे क्या होता है। तो ये है, अभी मैं क्या करूँगा, ये मेरी बुक है, इसको ही मैं स्कैन करूँगा। तो देखिए इसके अंदर,
Tap the shutter button to search.
ठीक है, अब मुझे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो देखिए ये आ गया पूरा मेरे बुक के बारे में लिख के। तो ये बेसिकली बुक है, फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है, तो उसका I S B N number, इसका राइटर कौन है, सभी चीज़ें आपको पता चल गई। मतलब कि अगर कुछ चीज़ है आपको दिखती है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसको आप स्कैन कर सकते हो। और बहुत सारी चीज़ें, अगर आप किसी का फोटो देखते हो बट आपको समझ में नहीं आता कि वो सेलिब्रिटी है कौन, तो आपको डायरेक्टली गूगल स्कैन के अंदर जाओ, स्कैन करो, उसके बारे में पूरी जन्म कुंडली आपको मिल जाएगी। ये भी बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। किसी बाहर किसी अगर आप जाते हो प्लेस में और वहाँ पे आपको कुछ समझ में नहीं आता है लैंग्वेज वगैरह, तो वहाँ पे ये एप्लीकेशन बहुत अच्छे से यूज़ करता है। इसका एप्लीकेशन का नाम है गूगल करके, आपको मिल जाएगा, ठीक है, Google Scanner करके। उसके बाद आता है ये सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है free Hindi book, free Hindi audio book. ये वाला सबसे बेस्ट है। आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करो या ना करो, लेकिन ये वाला ज़रूर करना। इसके अंदर ना बुक्स होते हैं ना, उनकी समरी दी हुई है। मैं हमेशा क्या करता हूँ, जब भी मॉर्निंग में मैं उठता हूँ ना, तो सबसे पहले एक यहाँ से कोई ना कोई बुक रीड कर लेता हूँ। ओके, अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए, वैसे इतने बड़े बड़े बुक्स आजकल के लोगों के पास टाइम नहीं होता कि उसको रीड करने के लिए, इसलिए इसके अंदर बुक समरीज दी हुई है, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। देखो भगवत गीता की यहाँ पे सब कुछ चीज़ें अवेलेबल है, your money और your life करके, मतलब इतने सारे बुक्स है जो कि आप क्या कर सकते हो, रीड कर सकते हो। यहाँ पे ऑडियो बुक्स है, मतलब कि इतने सारे बुक्स है यहाँ पे हिंदी। देखो यहाँ पे मैंने हिंदी सिलेक्ट करके रखा हुआ है क्योंकि मैं जो जो भी बुक रीड करता हूँ, लिसन करता हूँ बुक को, तो हिंदी में ही करता हूँ। तो आपको यहाँ पे हिंदी में भी मिल जाएंगे, इंग्लिश में भी मिल जाएंगे। तो ये ज़रूर करना, एक हैबिट बना लो कि जब भी आप मॉर्निंग में उठते हो तो कोई भी काम करने से पहले यहाँ से कोई एक बुक ले लो और उसको पढ़ लो, उसको लिसन करो। ऑडियो बुक है, बहुत सही है, ये हैबिट बहुत है, मतलब कि पर डे ऐसा करते हो तो एक मंथ में मोर देन थर्टी प्लस आपके पास बुक आपने रीड की होंगी। और इसके अंदर भी बुक की समरी बहुत शॉर्ट होती है, दस मिनट की होती है, पंद्रह मिनट की होती है। अगर आप ये एक हैबिट डालोगे ना, आपकी लाइफ पूरी चेंज हो जाएगी। तो ये एक बेस्ट ये ये है एप्लीकेशन, आप ये ले सकते हो, या फिर इसके अलावा भी बहुत सारे प्ले स्टोर पे अवेलेबल है एप्लीकेशन, लेकिन ये वाला सबसे बेस्ट मुझे लगा है। बहुत कम इसके अंदर ऐड आती है, इसीलिए मुझे अच्छा लगता है ये। तो आप ये डाउनलोड कर सकते हो, या फिर और भी जो आपको अच्छा लगे वो डाउनलोड कर सकते हो। और बाकी के एप्लीकेशन आपको पता ही होगा, ये है अपना Inshot. इसके अंदर आप वीडियो एडिट कर सकते हो, background चेंज कर सकते हो, बहुत सारे कर सकते हो। इसके बारे में मैं आपको कुछ डेमो करके नहीं बताऊंगा क्योंकि इसके इसके रिलेटेड वीडियो मैंने मेरे यूट्यूब पे बताया हुआ है, वो आप देख लेना। और एक अपना एप्लीकेशन है जिसका नाम है Canva, वो भी मैंने उसके बारे में भी बहुत सारे ट्यूटोरियल बना रखे हैं, वो आप ज़रूर देखना। Canva का यूज़ करके आप क्या कर सकते हो, वीडियो सॉरी फोटो को एडिट कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पे टेम्पलेट्स मिलते हैं फ्री में, और उसको ही यूज़ करके आप अपना उसके अंदर मैटर कुछ डाल के उसको शेयर कर सकते हो। इसके बारे में भी मैंने वीडियो बना रखे हैं। तो ये दो बेस्ट है। Canva, इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, ग्राफिक्स को एडिट कर सकते हो, photo editing कर सकते हैं। और दूसरा मैंने अभी आपको क्या बताया, Inshot, इसके अंदर आप वीडियो को एडिट कर सकते हो। इसके बारे में भी, दोनों के बारे में डिटेल्ड वीडियो आपको मेरे यूट्यूब पर मिलेगी और ज़रूर देखना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज की इस वीडियो में हमने बहुत सारे एप्लीकेशन देखा कि जो कि हमारे नॉर्मल लाइफ में बहुत ज़्यादा काम आते हैं। ओके, नेक्स्ट वीक में मैं आपको और 10 ऐसे यूज़फुल वेबसाइट, 10 ऐसे यूज़फुल एप्लीकेशन ज़रूर लाऊंगा जिसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर एक बार इसको लाइक ज़रूर करिए। और आप सभी का इतना कीमती वक्त देने के लिए आप सभी का thank you, thank you, thank you.